Hello student, welcome to your channel topper me. This is an online learning platform. इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, ये Chromosomes, DNA, RNA ये क्या होते हैं, है ना, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। साथ ही में हम क्या पढ़ेंगे कि जो इसके अंदर की जो स्ट्रक्चर है उसको में पढ़ेंगे, ठीक है। पिछली वीडियो में हमने क्या देखा था कि Cell, Cell के स्ट्रक्चरल जो उसके अंदर के जो ऑर्गेनल्स है वो पढ़े थे, उसके फंक्शन भी देखे थे। उसकी पिछली वाली वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि Cell के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो Cell की एक डेफिनेशन बता देता हूँ, फिर स्किप कर लेता हूँ इसको। Cell is the structural and functional unit of living organisms, ठीक है। स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। और दो Cell की जो ये है आपके, ये प्लांट Cell हो गया और ये हो गया Animal Cell. इसके बारे में डिटेल में मैंने वीडियो डाली हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख लीजिएगा link और देख लीजिएगा उसमें डिटेल, ठीक है। तो ये उसके बाद जो Nucleus है, Nucleus के भी मैंने वीडियो डाली है, Nucleus की नहीं स्पेशल। तो Cell के ऑर्गेनल्स जिसमें सब आ जाएंगे, जैसे मैंने यहाँ पे ऑर्गेनल्स दिखाया है, Mitochondria हो गया, उसके बाद Nucleus, गोल्गी कॉम्प्लेक्स, क्लोरोप्लास्ट, उसके बारे में फंक्शन और उसके स्ट्रक्चर की वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दी है, ठीक है। तो इसमें देख लीजिए, इसके Nucleus का डायग्राम भी देख लीजिए। अब इसको डिटेल में हमको देखना है, इसके अंदर के पार्ट में देखना है, ठीक है। तो इसके फंक्शन भी आपको मिल जाएंगे वहां पे। अब नेक्स्ट जो है इंपॉर्टेंट वो देख लीजिए, जैसे कि आपका ये Cell हो गया, ठीक है, ये बड़ा वाला है आपका Cell है, उसके अंदर एक Nucleus है और Nucleus के अंदर क्या है, chromosomes है। Nucleus के अंदर क्या है, chromosomes है, ठीक है। अब इसको हम डिटेल में देखेंगे। उसके बाद इसके अंदर क्रोमोसोम के भी अंदर क्या होता है, जैसे इस तरह से ये क्रोमोसोम है, ठीक है, ओके, ये हो गया आपका एक इस तरह से क्रोमोसोम हो गया, ठीक है। तो इसके अंदर भी क्या है वो भी हम डिटेल में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले क्रोमोसोम क्या है देख लीजिए। Chromosomes are thread like structure located inside the nucleus of animal and plant cell. हाँ, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इंपॉर्टेंट सब लिखे हैं मैंने, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, इसको वन बाय वन करके लिख लीजिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अब क्रोमोसोम की डायग्राम देख लेते हैं कैसी होती है। ये देखिए क्रोमोसोम की ये है आपकी डायग्राम। क्रोमोसोम का जो ऊपर वाला पोर्शन उसे उसे बोलते हैं टेलोमेयर, टेले टेलोमेयर। उसका जो ये वाला आर्म होता है ये होता है पी आर्म, उसके बीच में जो होता है सेंट्रोमेयर, नीचे वाला Q arm means long arm भी होता है, ऊपर वाला शॉर्ट आर्म और नीचे वाला भी टेलोमेयर। उसके अंदर जो वाला पार्ट है ऐसे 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 दिखाई कर रहा है आपको थ्रेड लाइक जैसे, उसे हम बोलेंगे DNA. उसको भी हम डिटेल में देखेंगे कैसे होता है ये स्ट्रक्चर, हेलिकल शेप में होता है वो। सबसे पहले ये देख लीजिए, ये chromosome, each chromosome is made up of protein, protein से बनता है chromosome, and a single molecule of DNA, single molecule of DNA, ठीक है। DNA का फुल फॉर्म क्या है, Deoxyribonucleic acid, ठीक है। अब उसके बाद they pass from parents to offspring, parents पेरेंट्स हो गए। इससे ये क्या होता है, पास्ट होता है one generation to another generation. ये छोटा सा जो उसका उनका ऑफस्प्रिंग रहेगा, ऑफस्प्रिंग का मतलब होता है उनके चिल्ड्रन, चाइल्ड, ठीक है। तो वहां पे ये क्या होता है, ट्रांसफर हो जाता है। जैसे इसमें क्या है, DNA के अंदर जेनेटिक कैरेक्टर स्टोर रहते हैं, सब इंफॉर्मेशन DNA के अंदर रहती है, तो वो वैसे के वैसे क्या होती है, ट्रांसफर हो जाती है ऑफस्प्रिंग में, है ना। कुछ कुछ जेनेटिक कैरेक्टर हमारे सिमिलर आ जाते हैं, है ना, वो कहाँ से आते हैं, पेरेंट्स से भी आते हैं, ठीक है। उसके बाद DNA, DNA का फुल फॉर्म देख लीजिए, अभी बताया था मैंने, Deoxyribonucleic acid. ये क्या है, molecule composed of two polynucleotide, है ना, टू पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है दैट कॉइल्स. कॉइल मतलब इस तरह से ये कॉइल करेगा, है ना, इस तरह से स्प्रिंग की तरह, around each other form a double helix. Double helix ये हो गया एक जैसे डबल हेलिक्स। और क्या होता है DNA के अंदर, जेनेटिक इंस्ट्रक्शन, मतलब जो भी जेनेटिकली इंफॉर्मेशन है, कोडिंग है, सभी के सभी DNA में स्टोर्ड होती है, ठीक है। और वो किस लिए काम आती है, for development, functioning, growth and reproduction of all known organisms and many viruses, ठीक है। DNA की अब डायग्राम देख लीजिए, ये है DNA की डायग्राम। DNA के डायग्राम में जैसे मैंने बोला था कि ये कैसा है, इसका शेप हेलिक्स का है, ठीक है। और वो जो उसका ये लास्ट वाला ये जो है, इसको जो बाउंड्री है उसे हम क्या बोलेंगे, शुगर फॉस्फेट से वो बनता है, ठीक है। ये दोनों भी स्ट्रैंड बोलते हैं उसको, स्ट्रैंड, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रैंड बोलते हैं। ये क्या है फिर डबल स्ट्रैंड हो गया, ये क्या है, डबल स्ट्रैंड हो गया, डबल स्ट्रैंडेड। उसके अंदर ये जो आपको लाइंस दिख रहे हैं, जैसे ग्रीन हो गया, ये येलो हो गया, ब्लू हो गया, उसे न्यूक्लियोटाइड्स बोलते हैं। न्यूक्लियोटाइड के मैंने टाइप्स दे दिए हैं। न्यूक्लियोटाइप मतलब क्या होता है देख लीजिए कि nucleotide is a basic building block of nucleic acid. Nucleic acid से क्या बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं उसके बनते हैं। और RNA एंड DNA दोनों में भी ये होते हैं, ठीक है। कौन कौन से न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, एडेनाइन, थाइमाइन, ग्वानाइन, साइटोसाइन। इसको याद कर लीजिए, स्टार मार्क कर देता हूं मैं, इसका मतलब होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए। इनके ही लिंक से इंटरलिंक करके क्या होते हैं, DNA बनता है, ठीक है, DNA बनता है इसे इंटरलिंक करके। अब मैंने जीन के बारे में नहीं बताया कि जीन क्या होता है, तो जीन को क्या है, अगर इस DNA को आप यहाँ से अगर काट दो इसको, ठीक है, तो ये हो जाएगा जीन। जीन में क्या है, पूरा जेनेटिक इंफॉर्मेशन स्टोर होता है। जीन मतलब smallest unit of DNA, DNA का एक स्मॉल यूनिट को आप निकाल लोगे तो वो जीन हो जाएगा, ठीक है। और जो DNA किससे बनता है, ये जो आपकी न्यूक्लियोटाइड्स है इससे DNA बनता है। ये देख लीजिए कि एक अगर हेलिकल स्ट्रैंड है, सिंगल स्ट्रैंड है, ये वाला एक सिंगल स्ट्रैंड है, ये सेकंड स्ट्रैंड है, तो ये सेकंड स्ट्रैंड मतलब ये अगर इसको आप जूम करके देखोगे तो अलग अलग कलर दिख रहे हैं, यहाँ पे एक ऑरेंज कलर है यहाँ से, तो उसके बाद यहाँ पे येलो कलर है, ठीक है। You ये ऐसा क्यों है? क्योंकि ये दो स्ट्रैंड, दो स्ट्रैंड को क्या किया है इसने, अटैच किया है और फिर जाके DNA बना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बोला है उन्होंने डबल हेलिक्स के जैसा एक स्ट्रक्चर बना है और कॉइल अराउंड, एक दूसरे को क्या होता है ये कॉइल मतलब स्प्रिंग के जैसा, स्प्रिंग तो नहीं बोलेंगे, ये ट्विस्ट होता है एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। अब देखते हैं RNA क्या होता है। RNA क्या होता है, अगर इसी स्ट्रैंड को मैं एक सिंगल स्ट्रैंड निकाल लूं, उसमें से एक सिंगल स्ट्रैंड निकाल लूं तो हो जाएगा आपका RNA. देख लीजिए इस तरह से वही स्ट्रैंड है, लेकिन उसमें से एक इसका एक निकाल लूं, इसका एक क्या निकाल लूं मैंने, एक स्ट्रैंड इसको सेपरेट कर लूं तो आपको RNA मिल जाएगा। RNA में क्या होता है, देखिए ribonucleic acid is a polymeric molecule essential in various biological roles in coding, decoding, regulation and expression of genes. मतलब जो भी इंफॉर्मेशन है कोडिंग डिकोडिंग का काम करता है ये, कोडिंग मतलब कोडिंग बनाने का काम करता है, अंदर की कोडिंग जो होते हैं वो, ठीक है, कंप्यूटर रिलेटेड कोडिंग नहीं, जो हमारे शरीर के अंदर कोडिंग्स होते हैं वो, उसको डिकोड करने का काम करता है, उसको पढ़ने का भी काम करता है, रेगुलेशन का भी काम करता है और एक्सप्रेशन ऑफ जीन का भी काम करता है, ठीक है। RNA के टाइप्स देख लीजिए कौन कौन से होता है। एक होता है एमआरएनए, दूसरा होता है टीआरएनए और लास्ट में होता है कौन सा होता है, आरआरएनए, ठीक है। तो वो टाइप भी देख लेते हैं। सबसे पहले अब ये क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा डिफरेंस देख लीजिए कि ये DNA और RNA में डिफरेंट क्या होता है। DNA क्या करता है जनरली जो आपका बायोलॉजिकल कैरेक्टर है उसको स्टोर करके रखता है, है ना। मतलब आपकी सभी इंफॉर्मेशन, सब इंफॉर्मेशन, आपका कलर कैसा है, आपकी हाइट कैसी है, ठीक है, आपके जो बाल है उसका कलर कैसा है, वो पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन DNA स्टोर करता है। और साथ ही में क्या स्टोर करता है, प्रोटीन बनाने की प्रोसेस भी स्टोर करके रखता है, है ना। लेकिन प्रोटीन बनाता नहीं है, प्रोटीन बनाने का काम नहीं करता है। प्रोटीन बनाने का काम कौन करता है, RNA करता है। तो जो भी इंफॉर्मेशन है वो DNA क्या करता है, RNA को दे देता है, है ना। वो एक उसकी एक प्रोसेस है, वो भी हम देखने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। वो प्रोसेस है उसकी, ठीक है। तो RNA को प्रोटीन बनाने का फॉर्मूला जो भी इंफॉर्मेशन है वो देता है। और फिर RNA जो है इन तीन RNA को वन बाय वन सीरीज में हेल्प लेके क्या होता है, लास्ट में प्रोटीन बनाता है। सबसे लास्ट में क्या होता है, लास्ट में क्या बनाता है, वो प्रोटीन बनाता है with the help of amino acid, with the help of amino acid, है ना। लास्ट में क्या करता है, प्रोटीन बनाता है। तो उसकी डायग्राम देख लीजिए, ये हो गया RNA की डायग्राम, इसको निकाल सकते हैं आप, है ना, इसको डायग्राम निकाल सकते हैं। इसके बाद अब फर्स्ट है एमआरएनए। एमआरएनए मतलब क्या होता है, मैसेंजर RNA. इसकी जो डेफिनेशन है ना, इसकी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए या फिर लिख लीजिए बुक में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। एमआरएनए मतलब क्या होता है, is the RNA that carries information, जो इंफॉर्मेशन कैरी करता है फ्रॉम DNA, DNA से लेके वो RNA क्या करता है, इंफॉर्मेशन कैरी करता है और कहाँ तक लेके जाता है, to the ribosomes of the site of the protein synthesis. Protein synthesis का मतलब होता है प्रोटीन फॉर्मेशन, जहां हम प्रोटीन फॉर्मेशन करते हैं, प्रोटीन का फॉर्मेशन होता है, वहां पे ये लेके जाता है RNA, ठीक है, RNA मैसेंजर RNA। उसके बाद टीआरएनए क्या होता है, transfer RNA. Transfer RNA is a small RNA chain about 80 nucleotides. जो हमने न्यूक्लियोटाइड्स देखे थे, कौन से, थाइमाइन, एडेनाइन, है ना, साइटोसाइन और कौन सा था, ग्वानाइन, ये सब न्यूक्लियोटाइड्स, उसके 80 न्यूक्लियोटाइड्स ऐसे करके जो ट्रांसफर होता है और क्या मिलता है आपको, उसको क्या करता है, स्पेसिफिक अमीनो एसिड वो आपको मिल जाता है to growing polypeptide chain at the ribosomal site, ribosomal site of protein synthesis during translation, ठीक है। ट्रांसलेशन का जो प्रोसेस है जो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन, सभी डिटेल में देखेंगे with the help of diagram, diagram भी उसकी रहेगी, ठीक है, उसमें देखेंगे। तो उसमें ये तीनों भी RNA उसमें आएंगे, आपको उसमें भी इसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट वाला होता है टीआरएनए, टीआरएनए में लास्ट स्टेप होता है, लास्ट स्टेप, ऐसे लास्ट स्टेप तो नहीं बोल सकते, लेकिन ribosomal, ribosomal RNA, RNA is the catalyst, catalytic component of the ribosome that host translation. Translation को होस्ट करने के लिए इसमें यूज होता है। मतलब अमीनो एसिड, जो भी अमीनो एसिड जो निकलेगा तो राइबोसोम के इसके अंदर ही अमीनो एसिड क्रिएट होगा और उसके बाद ये क्या करेगा, RNA इसको अमीनो एसिड ट्रांसफर कर देगा, उसके बाद ये अमीनो एसिड की चेन बन जाएगी और लास्ट में प्रोटीन का एक मॉलिक्यूल बन जाएगा, ठीक है, ऐसे होते हैं। इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगी जहां पे हम ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन पढ़ेंगे, ठीक है। ये वाला वीडियो है वो, इसमें आपको डिटेल में सब कुछ पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी के लिए और साथ में ये मैथमेटिक्स की कुछ वीडियोस है, जैसे कि आपके अगर ये मिस हो गए हैं तो आप इसको देख ले, देख सकते हैं, इसको में पूरी इंफॉर्मेशन है। सबसे वाला इंपॉर्टेंट तो ये टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी है जो आप भूल जाते हो, है ना, तो उसको भी आप अच्छी तरह से देख लीजिएगा, विजिट कर लीजिएगा, मैंने इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, ठीक है। तो इसी तरह के वीडियोस इस चैनल पे आते हैं, तो आप इस चैनल के साथ बने रहिए, आपको एजुकेशनल वीडियोस, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, क्वेरीज भी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। Thank you so much for your love and support, God bless you.